अगर आपको लग रहा है कि ये शिप डूब रही है तो आप गलत सोच रहे हैं। जी हाँ गाइस, ये दुनिया का एकमात्र ऐसा जहाज है जिसे दोनों वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल पोजीशन में ऑपरेट किया जा सकता है। इस शिप का नाम floating instrument platform यानी flip है, जिसका मालिकाना हक यूएस की office of naval research के पास है। इसका इस्तेमाल लहरों की ऊंचाई, acoustic signals, water temperature, density और मौसम संबंधी सटीक डेटा इकट्ठा करने के लिए किया जाता है, जिसके लिए शिप का स्टेबल होना जरूरी है, यानी इसे बाकी जहाजों की तरह ऊपर नीचे मूव नहीं होना चाहिए। इसलिए शिप में लगे 90 मीटर के बैलास्ट टैंक्स को पानी से भर दिया जाता है, जिससे ये 90 डिग्री वर्टिकली खड़ा होकर एक प्लेटफॉर्म बन जाता है और ओपन सी में जहाज को स्थिरता प्रदान करता है। जबकि 108 मीटर लंबा ये research platform 5 क्रू और 11 शोधकर्ताओं के साथ 35 दिनों तक लगातार समंदर में रह सकता है। गाइस, flip को 22 जून 1962 में लॉन्च किया गया। इसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट लगभग 600 मिलियन डॉलर्स थी।